Hello everyone, आज के PGT Computer Science के इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है Emerging Technologies का एक और important topic artificial intelligence discuss करेंगे जो कि आपके exam के point of view इस बहुत important है तो इस topic को हम लोगोंने आपके लिए detail में यहाँ पर present कर रहे हैं तो इस वीडियो को प्लीज आप end तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने Computer Science Plus के YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है प्लीज सब्सक्राइब इस चैनल, लाइक इस वीडियो और शेयर इस वीडियो क्योंकि इस चैनल पर हम लोग जो है आपके TGT, PGT की preparation के लिए जिसमें KVS, EMRS, NVS और DSS भी शामिल है उनसे related वीडियो अप्लोड करते हैं साथ में UGC Net Exam, Set Exam K और साथ में जहां पर भी Computer Science जो है आपके एक्जाम के अंदर आती है उनकी preparation हम लोग जो है अपने इस चैनल पर कराते हैं साथ में इनसे related course जो है हमारी website पर available है जिसके लिए आप हमारे WhatsApp नंबर पर contact कर सकते हैं हमारा WhatsApp नंबर जो है आपके screen पर available है तो अब हम लोग जो है अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं जिसके अंदर हम लोग जो है इस topic को artificial intelligence को detail में discuss करेंगे तो चलिए मैं आपको अपने screen की तरफ लेके चलता हूँ तो देखिए जैसा कि हम लोग मैंने आपको बताया कि artificial intelligence जो है emerging technologies में आपके syllabus के based पर है तो इसको हम लोग जो है detail में यहाँ पर discuss करेंगे इसके अलावा जो भी कोई आपका doubt है आप हमारे whatsapp नंबर पर और साथ में telegram channel तो telegram channel हम लोगों ने separate create किया हुआ है तो उस channel का link video के description में जा कि उसको join कर लीजेगा तो चलिए आज के इस video को start करते हैं तो सबसे पहले हम लोग जो है इसकी definition की अगर हम लोग बात करें तो artificial intelligence हो है एक तरह की computer system के अंदर एक ऐसी technology है जिसकी help से हम लोग किसी भी system की help से कोई भी content को create कर सकते हैं by using the human intelligence तो देखिए हम लोग जैसे अगर हम लोग बात करें तो artificial intelligence जो दो शब्दों से बना है एक तो है artificial एक है intelligence तो जैसे human के अंदर intelligence होती है जो अपने experience के base पर अपने जो उसका पुराना experience रहा है और जो भी उसके सामने जो भी कोई problem होती है उसको जो है अपने human mind से जो है solve करता है तो उसी तरीके से artificial intelligence जो है इसके अंदर बहुत सारे computer system की knowledge को जो है इसे train किये जाता है जिसके basis पर ये problem को solve करता है तो यहाँ पर हम लोग देखे तो artificial intelligence refers to the creation and development of the computer system that can perform the task that typically require the human intelligence जानी जिन कामों के लिए human mind की human brain की जरुत पड़ती है तो ऐसे काम के लिए जो है computer system को assemble करके जो है ऐसे task को किये जा सके है तो उसी को हम लोग artificial intelligence कहते हैं तो artificial intelligence के अंदर जो है बहुत तरह से computer में जो है एक तरह से simulation based जो है problem को solve करके machine की help से उसको present किया जाता है तो इसमें जो है काफी सारे rules based जो है rules के according जो है हम लोग जो decision लेते हैं जो अभी मैं थोड़ी तरह में आपको बताऊंगा तो artificial intelligence एक तरह का पूरा का पूरा system है जिसमें किसी भी problem को starting से लेकर end तक solve किया जाता है उसको पहले analysis किया जाता है और उसके अंदर data के according जो है वो अपने output को generate करता है अब इसमें आता है next part जो है cognitive abilities simulation तो cognitive abilities का मतलब क्या है तो देखिए जब भी हम लोग यह सामने कोई भी object आता है तो उस object को हम अपने past experience से यह पता कर लेते हैं कि वो object क्या है कितना कितना उसका size है कितना वो object हमारे लिए helpful है तो complete उस object के बारे में हमें knowledge पहले से है और उसके अधार पर अगर कोई भी नई चीज हमारे सामने आती है तो हमारा human mind जो है उसको अपने अंदर simulate करके जो है उसके result हमारे सामने present कर देता है तो उसी तरीके से artificial intelligence के अंदर भी बहुत तरह के cognitive abilities होती है जिसको यह अपने system के अंदर simulate करता है अभी किसके अधार पर जो है problem को solve करता है जड़ा देखते हैं तो पहला है हमारा reasoning based तो artificial intelligence जो है AI के जो system है वो किसी भी information को analysis करते हैं और उस information को analysis करने के बाद जो भी logical conclusion होता है उसको draw करने के बाद जो है अपने decision को लेते हैं based on the available data तो यहाँ पर यह data जो है already जो है वो इनके system में पहले से feed किया होता है जिसको हम लोग training data कहते हैं मैं इसको बार-बार आपके सामने present नहीं करूँगा तो training data होता है तो training data एक तरह का वो data होता है जो कि already हमारे पास इसके results available होते हैं अब जब भी हम लोग अपनी कोई नई problem को solve करते हैं तो training data के basis पर उसकी reasoning की basis पर हमारा जो AI है उसके results को हमारे सामने present करता है अब इसके अंदर जो है problem solving के लिए problem solving simulation होता है तो problem solving simulation मतलब यह होता है कि हमारे पास जो भी complex problem हमारे पास हम लोगों ने हम लोग जब भी हम बोलता हूँ तो यहाँ पर AI system होता है तो AI system के अंदर बहुत तरह के algorithms already feed होते हैं जो कि किसी भी complex problem को उसको divide करकर solve करता है और उसके जितने भी results होते हैं solutions होते हैं उनके अधार पर जो है अब उस problem को solve किया जाता है तो AI algorithm जो हैं तो देखिए अभी AI का बहुत बोल बाला है हर जगे आप YouTube पे देख रहे होंगे बहुत सी जगापा chat GPT, chat board और ना जाने कितने सारे AI के tools available हैं market के अंदर तो यह जो है कुल मिलाकर artificial intelligence की वज़े से ही संभव हो पाया है अब हमारे पास आती है learning तो learning का मतलब यह है कि जो AI system जो है अपने past के performance के basis पर past के experience के basis पर बहुत सारा data अपने system के अंदर feed करता है feed करता है मलब human being इसको feed करते हैं बट धीरे धीरे जिस तरीके से यह data को feed करता है वो जो है वो dynamic based होता है क्योंकि जो भी कोई नई information आती है वो उसको grasp परता है और उसके basis पर future में आने वाले जो भी predictive results होते हैं उनको यह हमारे सामने present करता है तो learning based simulations होते हैं तो देखें जैसा कि अभी आपको मैंने बताया कि जो हमारे जो AI के अंदर जो simulations होते हैं वो यह 45 तरीके के होते हैं जिसमें reasoning based होता है दूसरा problem based होता है तीसरा होता learning based उसी तरह से चौता होता हमारा perception based perception based का मतलब यह होता है कि AI जो है अपने आसपास के environment को हमेशा interpretate करता रहता है उसके जितने भी inputs होते हैं उनको understand करता है और उसके अधार पर जो है वो एक तरीके का visual और audio जिस तरह से हम लोग data को feed करते हैं जैसे बहुत सारे pictures हैं बहुत सारे videos हैं उसके अधार पर जो है एक नया image एक नया video भी create कर देता है तो यह perception based भी simulations होते हैं तो इसके अंदर human artificial intelligence जो है को भी video, image, audio के basis पर एक नया output जो है जो है वो generate करता है और साथ में इसमें image recognition, speech recognition की इस तरह की जो advanced technology है वो भी इसमें already जो है available होती है अब बात आती है interaction based तो interaction based में सबसे best example है Google talk मलब Google में जो हम लोग translation based translation करते हैं जिसमें आपने देखा होगा कि कि किसी भी language को दूसी language में हम लोग translate करते हैं यह जो है एक तरीक से AI interaction का सबसे best example है इसमें AI system क्या करते हैं कि जो भी human language होती है यानि जिस दीए human language को हम लोग जो है natural language कहते हैं जैसे for example Hindi है English है तो हमारे जो human being की language को समझने की जो एक पावर होती है वो एकदम अलग होती है बट किस तरीके से हमारा computer उस language को समझ पा रहा है उसको interpretate कर पा रह है ना Google Assistant से हम लोग अपने कोई भी question पूछते हैं for example Amazon का Alexa तो यहां पर हम जो भी सवाल पूछते हैं इन system से तो वो क्या करता है human language को process करने के बाद उसे machine language में convert करता है और output generate करता है by using the machine language to human language तो एक कुल मलाकर जो यह है हमारे simulation है यह हमारे interaction based भी होते हैं यह बात होती है त तो चार पास तरीके के हमारे cognitive ability simulation होते हैं next इसमें आता है कि कौन-कौन सी AI की categories है अब मतलब categories का मतलब यह होता है कि AI जो अभी right now हमारे सामने मौझूद है वो किसके basis पर है तो पहला है reactive machine, reactive machine क्या होती है कि reactive machine के अंदर हम काफी सारे जो predefined rules define करते हैं यानि हमारे पास बहुत सारा data होता है उस data के अंदर बहुत सारे rules हम लोग बनाते हैं और उस rules के according वो अपना कोई particular task complete करता है अब ध्यान रखिएगा कि यह जो reactive machines होती है यह अपनी इनकी खुद की ability नहीं होती है और किसी भी तरह का कोई जो नया environment में हम लोग इस देगा क्योंकि इसके अंदर जो भी data हम लोगोंने feed किया है यह केवल उसी के अधार पर results देता है तो यह हमारा AI category के पहली एक हमारी machine है दूसरी category AI में आते है limited memory तो limited memory का मतलब यह है कि कोई भी चीज होती है AI हो या कोई भी system हो उसके पास अपनी memory होती है for example हमारे laptops हैं हमार AI system की भी जो memory होती है तो इसके अंदर भी memory के अंदर पुराने data को पुराने data जब हम बात कर रहें तो historical data या फिर past data के हम लोग बात कर रहें तो AI system होता है वो अपने पुराने data के उपर अपने को learn करता है और उसके basis पर decision जो है देता है जिसमे for example self driving car जो है इसका सबसे best example है then next इसमें आता है theory of mind, theory of mind तो जो हमारा human mind है इसके सामने हम लोग different type की problem रखते हैं तो वो अपने experience के base पर, emotions के base पर, belief के base पर किसी problem को solve करता है तो उसी तरीके से धीरे-धीरे AI को भी हम लोग human emotions, beliefs, intention इस तरीके से धीरे-धीरे train कर रहे हैं हाँ इतना अभी हम लोग advance नहीं हो पाएं तो theory of mind पर भी हमारी एक particular AI पर हमारा work हो रहा है जिसमें human के emotions, belief और intention के basis पर जो है उसके अंदर जो है नए नए results प्रडूस किये चाह रहे हैं then next इसमें आता है self-aware AI, अब self-aware AI का मतलब यह होता है कि इसके अंदर कोई भी पुराना data नहीं होता, कुल मिलाकर जो है AI अपना खुद का environment को sense करके, आसपास के environment को sense करके, conscious होकर, consciousness एक अलग चीज है, वो machine consciousness के हम लोग बात करने तो अभी machine के अंदर consciousness नहीं आ पाई है, यह क अपने environment को interpretate करके, उसको understand करके अपनी एक thought process को develop करता है, तो दिखिए, यह consciousness, self-awareness, understanding, thought process जो है, यह सारे variable जो है human being के अंदर available होते हैं, AI के अंदर अभी जो है, यह सारी variables जो है, अभी absent है, available नहीं है, अब हम लोग इसके अंदर आते हैं, code technologies के अंदर, कि AI के अंदर, अभी right now, जो है, किन-किन field में work चल रहा है, तो सबसे best जो work जो चल रहा है, वो है हमारा machine learning का, machine learning की हम लोग बात करते हैं, तो machine learning का मतलब क्या है, तो machine learning का मतलब यह है, कि AI, जो है, artificial intelligence जो है, इसके अंदर ब pattern के basis पर, मनलब हमारे पास data है, अब data हम लोगोंने machines के अंदर डाला हुआ है, अब यह machine क्या करती है, यह machine जो है, उस particular data को analysis करती है, और एक तरह के pattern को recognize करती है, एक तरह के pattern को recognize करती है, और उस pattern के अधार पर जो है, machine learning के algorithm वर्क करते हैं, और अपना output generate करते हैं, हाँ, यह 100% accurate result नहीं देते हैं, क्योंकि यह जो है, अपने past performance के basis पर pattern को recognize करती है, हाँ, अगर कोई नया pattern के सामने आता है, तो यह जो है, किसी भी तरह के अपने output के अंदर उतने result अच्छे नहीं दे पाती है, then next इसमें आता है deep learning, deep learning का मतलब यह होता है, कि image के अधार पर, speeches के अधार पर, जो complex system है, for example, हमारा neural network, तो एक तरह की यह special kind of machine learning है, जिसमें neural network के system available होते हैं, जो की बहुत complex data को भी analysis करके, images और speech को एक नए task में convert करता है, for example, आपने क्या किया, बहुत सारे videos और audios की file को एक जगा पर रख कर, एक नया video create किया, यह possible हो पाया है deep learning की help से, for example, आपने देखा होगा बहुत सी जगा पर, आजकल YouTube में बहुत सारे जो YouTuber हैं, वो कर रहे हैं, कि अपने ऊपर एक नया किसी actor या actress का चेहरा लगा देते हैं, तो वो जो है deep learning की वज़े से ही possible हो पाया है, then next इसके अंदर आता है neural language, neural language का मतलब यह होता है हमारा, कि जो एक तरीके से natural language processing है, natural language processing का मतलब है हमारा, कि human language को understand करके, interpretate करके, एक human language के अंदर ही उसको output देना, जैसा कि अभी मैंने बताया था, for example हम लोग Google Assistant की help लेते हैं, तो यह एक तरीके का AI का अलग type की code technology है, जिस पर बहुत वर्क इस समय चल रहा है, then next इसमें आता है computer vision, computer के अंदर, AI की हम लोग बात करें, और computer vision की बात ना करें, ऐसे नहीं हो सकता, तो computer के अंदर, computer system है, वो बहुत तरह के visual information को interpretate और understand करके, एक नई तरह के image of video analysis के अंदर, करता है, for example, अभी right now मैं video बना लूँगा, फिर इसके बाद मैं video को edit करूँगा, अब video को edit करना जो है, अभी right now मैं video जो edit करूँगा, वो manual based होगा, अब कहीं पर मेरे पास ऐसी technology आ जाए, जो कि मेरा system जो है, मेरे इस video को, मेरे past के video के अधार पर इसे, जो है, edit कर दे, that is example of computer vision, medical images, brain tumor images होती है, medical images के अंदर हम किसी भी tumor को detect करते, that is example of computer vision, okay, then next इसके अंदर आता है, reinforcement learning, reinforcement learning में क्या होता है, कि जो AI system है, वो trial and error के basis पर एक particular किसी भी system को feedback करके उसके action को optimize करने की कोशिश करता है, this is example of reinforcement learning, जब हम लोग AI के बारे में पढ़ेंगे, खासवर से action में आपके इस लिवस में AI में इतना नहीं है, जितना UGC net exam के अंदर है, केवल अपना जो discussion है, वो केवल इसी lecture तक रखिएगा, जादा अंदर deeply जाने की कोशिश मत करिएगा, अधरवाइज आपके exam में, आपको PSG नहीं करनी है, आपको अपने exam qualify करना है, अब बात आती है, AI की कौन कौन सी applications है, तो सबसे best exam exam पर है healthcare, तो AI की help से जो है, बहुत तरह की medicines, treatment और बहुत तरह के medical images के उपर work चल रहा है, तो AI का बहुत बड़ा application जो है, healthcare में available है, इसी तरीके से finance के अंदर, finance के, हम लोग बात करें, तो AI की help से बहुत तरह की algorithm trading होती है, उसके अंदर बहुत तरह का बहुत fraud करते हैं, तो उस fraud को detect करके, और बहुत सारे तरह के जो risk का analysis करते हैं, जब भी कोई finance का term आता है, तो उनसे related algorithm available होते हैं, उनसे related risk available होता है, तो उस risk को minimize करके, लोगों के सामने present करना, जब भी कोई finance के अंदर इस तरह का work आता है, तो अगर हमारे पार system available है, तो उस को analysis करके, दुनिया के सामने लेके आ सकते हैं कि इस system के अंदर जो लोग ले इस तरह की scheme बता रहे हैं, इसके अंदर fraud है, तो यह finance के अंदर भी AI की बहुत सारी facility available है, इसी तरह की से transportation, transportation की बात करें, तो self driving car, traffic optimization जैसे अभी पता पढ़ जाए आपको, कि इस route पे बहुत सारा traffic है, तो आप अपना route को divert कर लोगे, खास और से हम लोग आज कल Google map की मदद से ऐसा हो रहा है, इंडिया में population इतनी है कि हर road पर इतना traffic रहता है, तो जाएं कहां से कहना जाएं, तो यह भी जो एक अलग तरह की problem है, तो एक तरह का self driving car, traffic optimization, एक तरह की जो vehicles को maintenance करने का जो problem है, transportation के अंदर आता है, और इसके अंदर भी application, AI की जो है, नहीं नहीं application देखने को मिल रही है, then education, परसनाइज लर्निंग, टिटोरियल सिस्टम, एक अप्टियस असिस्मेंट जो है, education के अंदर AI की बहुत applications है, और खास और से human mind, जैसे कोई person है, वो उसके सामने, जब भी हम लोग कोई चीज प्रिजेंट कर रहे हैं, वो तरह ग्रैस्प नहीं कर पा रहा, तो वो अपने according, अपने basis पर किसी भी चीज को लर्न कर पाए, खास और से YouTube की help से ऐसा हो पाया है, otherwise पहले हम लोग classroom learning पर बेस करते हैं, पर आप right now जो है, आप देख रहे होंगे, कि कही नहीं नहीं जो digital technology ने लोगों के सामने education का AI का बहुत बड़ा scope है, वो लाके रख दिया है, entertainment, खास और से entertainment की बात करें, तो gaming के अंदर, content creation के अंदर, reality experience के अंदर, AI की बहुत बड़ी-बड़ी application आती है, इसके अंदर भी हम लोग AI की बात करें, तो कुछ ethical or security concern है, AI के अंदर, जिसमें पहली बात तो यह है कि AI काफी हद तक अभी तक के जो system के अंदर, जो है, वो biasness or fairness का एक problem create करना है, क्योंकि इसके अंदर जो data available होता है, data, trained data के basis पर यह अपना result निकालता है, है ना, क्योंकि अब अगर कोई मान लीजिये, कोई output आपने, आपके सामने कोई अलग तरह का input आएगा, और उस तरह का training data हमारे एक system के अंदर available नहीं होगा, तो यह हमें, जो result देगा, वो उतने accurate नहीं देगा, job displacement, जैसे से AI का बोल बाला हो रहा है, तो बहुत तरह कि जो job है, वो automation mode पर जा रहे है, तो बहुत तरह कि जो jobs है, वो जा रही है, जा रही है, यह 100% सही है, तो unemployment बढ़ेगा थोड़े कुछ sectors के अंदर, बच साथ में employability भी बढ़ेगी, कुछ अलग sector के अंदर, तो कुल मिलाकर आपको नई-ई-ई skills सीखनी पड़ेंगी, अगर AI आता है, आई रहा है, obvious बात है, तो उस तरह की skills होंगी, वो आपको grasp पननी पड़ेगी, privacy और security का issue है, क्योंकि daily basis पर बहुत सारा जो personal data है, users का, वो system के अंदर जा रहा है, और जब system के अंदर इतना सारा data जाएगा, तो आप खुछ समझ सकते हैं, कि किसी भी human being को target करना कितना असान हो जाएगा, तो ये एक concern है, उसी तरीके से, जो है, autonomous decision making, अपने आप ही किसी भी तरह का decision लेना, autonomous, तो autonomous का मतलब यह होता है, कि जब भी हम लोग human being, जब भी कोई problem होती है, तो उसके अधार पर हम लोग खुद के अपने decision लेते हैं, बाट कोई हमारी जगा पर हमारे लिए decision लेगा, वो कितने accurate होंगे, और हम लोग उस पर कितने reliable कर पाएंगे, ये भी अपने आप में एक बड़ी problem है, ओके, ये आती है, then next इसके अंदर आता है, हमारा कुछ future challenges की बात करें, तो future भई कोई चीज आ रही है, तो उसके उपने कुछ के future challenges भी होंगे, explainable AI, यानि अब जैसे से AI, जो है, केवल fact basis पर जो result दे रहता, पर धीरे-धीरे हम लोग चाहते है, कि जो भी चीजी हमारे सामने present करें, तो उसका एक proper explanation जो है, human being के past present करें, अभी right now, human being को explanation को उसकी जरुत नहीं पड़ती, अगर AI जब कोई इस problem को solve करेंगा, तो उसके लिए क्या क्या जरुत पड़ेगी, यह जो है future challenges है, continuous learning, continuous learning का मतलब यह है, कि जैसे जैसे नया नया information आएगा, बड़ी-बड़ी बाते होंगी, तो उसी तरह की जो data है, वो भी हमें अपने system के होनी चाहिए AI ethics में, क्योंकि जैसे healthcare के अंदर applications में AI की application बढ़ेंगी, तो जो data है, human being का, वो कितना privacy, उसे हम लोग कितना private रख पाएंगे, यह भी बहुत problem हमारे लिए हो सकती है, AI governance, तो जैसे AI governance का मतलब यह होता है, कि AI technology है, कहीं ऐसा नहों कि AI technology हमारे life के अंदर, कितना घुज जाए, कि हमें अपने खुद की policies, regulations के लिए, मजबूर होना पड़े, कि हमें उसको अलग करना पड़े, तो कैसे हम लोग जो है, AI हमारे लिए कितना जरूरी है, कितना जरूरी नहीं है, यह AI governance के अंदर आएगा, तो यह भी जो है, आगे का future challenge में आएगा, तो this is all about, आपने यह वीडियो last तक देखा भाई, thank you, जिन लोगों ने अभी तक देखा, और AI के अंदर जो है, इतनी सारी problem, इतनी सारे concern, इतनी सारी technology जो आ रही है, इन पर हमने चर्चा करी, तो अभी तक आप, अगर मेरे साथ बने हुए रहे हैं, तो वीडियो को like कर दी जिएगा, और इसके अलावा हमारे KVS, DSSV, EMRS, NVS के जो PGT, TGT की जो course है, इन पर enroll के लिए आप हमारे WhatsApp पे contact कर सकते हैं, हमारा WhatsApp नमबर जो आपके screen पर available है, इसके लावा कोई भी अगर आपका doubt होता है, उसके लिए भी आप हमें contact कर सकते हैं, तो this is all about, इस वीडियो के इसके लिए का जो PDF है, मैं Telegram चैनल पर upload कर दूँगा, तो Telegram चैनल को आप जोइन कर लिजिए का, Telegram चैनल का link वीडियो के description में है, इसके लावा किसी भी तरह के doubt हो है, उसके लिए आप हमारे WhatsApp की जो community है, उसके भी हमें contact कर सकते हैं, तो this is all about, मिलते हैं आप से next वीडियो म एक और important topic के साथ, thank you